तो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो के अंदर हम आपको बताने वाले हैं कि आप साधारण से साधारण फ़ोन के डिस्प्ले पे ना फिंगरप्रिंट लॉक कैसे लगाइएगा। जी हाँ गाइस, चाहे आपके पास फोर जी फ़ोन है या फिर फाइव जी फ़ोन है, कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। अगर उस फ़ोन के डिस्प्ले पे ना फिंगरप्रिंट लॉक नहीं दिया हुआ है, उस फ़ोन के पावर बटन में साइड वाले बटन में फिंगरप्रिंट लॉक का सेंसर दिया हुआ है या फिर बैक साइड में दिया हुआ है और आप उस फ़ोन के डिस्प्ले पे ना फिंगरप्रिंट लॉक लगाना चाहते हैं, तो आपने इस दो मिनट के वीडियो को बारीकी से और लास्ट तक देख, देख लीजिए। लाइक दोस्तों, ये जो फ़ोन देख रहे हैं ना, इस फ़ोन में पावर बटन में ना फिंगरप्रिंट लॉक का सेंसर दिया हुआ है। आप यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे यहाँ पे ना कोई डिस्प्ले पर फिंगरप्रिंट लॉक का सेंसर नहीं दिया हुआ है। जैसे हम पावर बटन में यहाँ पे अपना उंगली लगाते हैं तो देख सकते हैं ये यहाँ पे पावर बटन में फिंगरप्रिंट लॉक का सेंसर दिया हुआ है। तो इस वीडियो में मैं आपको लाइव करके दिखा रहा हूँ, दिखाने जा रहा हूँ कि इस फ़ोन के डिस्प्ले पे मैं फिंगरप्रिंट लॉक एक्टिवेट कर, कर दूंगा। तो वीडियो को ध्यान से और बारीकी से देखना है। देखिए, अगर आपको क्या करना है, अपने फ़ोन में ना जितना सारा लॉक है वो सबसे पहले एक्टिवेट कर लीजिए। लाइक यहाँ पे फिंगरप्रिंट लॉक एक्टिवेट कर लीजिए और ये यहाँ पे पिन लॉक या फिर पैटर्न लॉक एक्टिवेट कर लीजिए। ये एक्टिवेट करने के बाद अब आपको क्या करना है, सिंपल तरीका है, अपने फ़ोन के सेटिंग में को ओपन कर लेना है। ठीक है, आपके पास जो इस भी कंपनी का फ़ोन होगा उस फ़ोन के सेटिंग को ओपन कर लीजिएगा। सेटिंग ओपन करना, नीचे को स्लाइड कीजिएगा, यहाँ पे ना थीम का एक ऑप्शन मिल जाएगा। हो सकता है वॉलपेपर का ऑप्शन के अंदर ही थीम का ऑप्शन मिले, तो आपको सिंपली क्या करना है, थीम वाले सेक्शन पे चले जाना है। थीम वाले सेक्शन पे जाइएगा तो आपको यहाँ पे ना सर्च करने का ऑप्शन दे देता है। तो आपको सर्च करना है, आप क्या सर्च करना है वो मैं पहले ये से इंस्टॉल करके रखे हुआ हूँ। तो आपको क्या करना है, यहाँ पे देख लीजिए ध्यान से, ये थीम आपको इंस्टॉल करके अप्लाई करना है। ये मैं यहाँ पे और नीचे की तरफ ले चलता हूँ, ये वाला, ये जो देख सकते हैं ये थीम आपको इंस्टॉल कर लेना है, यानी डाउनलोड कर लेना। डाउनलोड करना है दोस्तों, डायरेक्ट अप्लाई नहीं करना है, कस्टमाइज पे जाना है और सिर्फ और सिर्फ लॉक स्क्रीन को टिक रहने देना है। ये सभी पे टिक रहेगा वैसे, तो इन सभी को अनटिक कर देना है, सिर्फ लॉक स्क्रीन और अप्लाई करना है। इससे क्या होगा कि आपका बेसिक जो थीम है ना वही रहेगा डिस्प्ले पे। लेकिन यहाँ पे देखिए, जैसे कि ये जो बेसिक मेरा थीम है वही है, ठीक है, कुछ चेंजेस नहीं हुआ है। लेकिन हमारे फ़ोन के डिस्प्ले पे यहाँ पे देखिए, जैसे कि यहाँ पे कुछ चेंजेस नहीं हुआ है, आप देख सकते हैं। लेकिन जैसे हम अपने फ़ोन को लॉक करते हैं और देन उसके बाद दोस्तों यहाँ पे हम पावर बटन को दबाते हैं तो देखिए फो-, फ़ोन के डिस्प्ले पे फिंगरप्रिंट लॉक वाला सेंसर एक्टिवेट हो चुका है। और दोस्तों ये ना बहुत ही आसानी से खुल भी जाएगा, ठीक है। ये देख सकते हैं, अभी मेरे भी उंगली से ये नहीं खुल रहा है। अब ये क्यों नहीं खुल रहा है, क्योंकि इसको एक्टिवेट करना है। एक्टिवेट करने के लिए आपको क्या करना है, इतना तो समझ गए कि डिस्प्ले पे फिंगरप्रिंट लॉक का है, सेंसर यहाँ पे एक्टिवेट हो चुका है। अब ये काम नहीं कर रहा है। काम करवाने के लिए आपको क्या करना है, सिंपल तरीका है, अपने फ़ोन के सेटिंग में चले जाना है और जहाँ जहाँ से आप लॉक लगाते हैं अपने फ़ोन के अंदर में वहाँ पे चले जाना है। जैसे कि यहाँ पे चले आए, ये दो एक्टिवेट है। अब यहाँ पे एक लॉक एक्टिवेट और करना है जिसका नाम है फेस लॉक, ठीक है। तो गाइस यहाँ पे हमने फेस लॉक को भी एक्टिवेट कर दिया है। फेस लॉक एक्टिवेट करने से ही आपका फिंगरप्रिंट लॉक एक्टिवेट होता है, ठीक है, इस फ़ोन के अंदर में। जैसे कि यहाँ पे आपके भी फ़ोन के अंदर में यही चीज़ होगा। अब देखिए मेरा फेस जैसे मैच हो जाएगा तो यहाँ पे सही का टिक लग जाएगा। सही का टिक लग गया, अपना उंगली देंगे, एनिमेशन के साथ ये ओपन होगा, ठीक है, ये लॉक खुलेगा, आप देख सकते हैं। और जब तक मेरा फेस नहीं मैच होगा, यानी ये किसी दूसरे व्यक्ति के हाथ में रहेगा फ़ोन तो फेस तो मैच होगा नहीं, वो लाख कोशिश करेगा ये नहीं खुलेगा, ठीक है, क्योंकि ये जेन्युइन तरीका से फिंगरप्रिंट लॉक लगता है। और जैसे ही आप अपना अपना आँख के सामने अपना फ़ोन रखिएगा, जैसे आप, आपके हाथ में ही फ़ोन रहेगा तो ऑटोमेटिक ये लॉक अनलॉक हो जाएगा और जैसे ही आप यहाँ पे उंगली दीजिएगा ये खुल जाएगा। तो इस तरह से दोस्तों फोर जी फ़ोन हो या फाइव जी फ़ोन हो, साधारण फ़ोन हो या सिंपल फ़ोन हो, आप उस फ़ोन के डिस्प्ले पे फिंगरप्रिंट लॉक एक्टिवेट कर सकते हो। वीडियो कैसा लगा वीडियो को लाइक करना ना भूलिएगा।